कैसे हैं आप सब लोगा जो में फिर से खेलने वाल है तो सेम गेम नेम RC22 और यह वाला मैच मेरा फर्स्ट लीगो मैच होने वाला है और यह लीगो इंग्लेंड का होने वाला है इसमें Crown का Opponent है काफी तगड़ा मैच होगा बहुत ही जवर्दस दिखते हैं कौन जीता इस मैच को फिलहाल सबसे पहले हैं पर टॉस देखते हैं फॉर टॉस हम जीत के भाई मेलबन का ग्राउंड था इसलिए हमने सुछा चलो यार क्या करते हैं यहां पे हम बॉलिंग लेते हैं और बॉलिंग लेने का मतलब कि कहीं न कहीं भाई हमें पांच ओबर बोरियत का फील्ड करना पड़ेगा बॉलिंग करना मेरे को भाई उतना अच्छा लगता नहीं है खैर कोई बात नहीं चलो पहली गेंड यहां पर धीमी कती से हम गयन करने वारे थोड़ी सी यहां पर गेम लैग होई पहली गेंड पर कमाल का शॉट लगा अपोनेंट का लेकिन कोई दिक्कत नहीं है यहां पर मे प्यारो के करी फोर फोर थ्रीकल के अपोनेंट ने इस बर छक्का लगा कि छक्का का भी क्या बोलते है पूरा कर दिया कसर पूरी कर दिया पूरे तरीके से तो गाईज अब देखते हैं आखरी गेंड यहां पर रदाक्रिशनन की उमीद है कि एक बिकेट दिला दे लेकिन ह प्रोटेक्टर के रखा है बिलकुल यहां बॉड़ी पे लग गया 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 क्योंकि तशकी नामत की गया इन साइड जब ही उतनी अच्छी से टर्न होती नहीं है ज्यादा बाहर नहीं निकलती है तो कही नहीं आप इस तरह से भी बालिंग करके मतलब तशकी नामत से बाल का बाई पोजिशन पर इंटेंड किया है अच्छी पोजिशन के विए से अपोनेंट को मिल गया चौका है हमारे अगला अभर करने वारे हैं विल्यम्स और विल्यम्स के पास दूसरा कैरम और आप स्पीन आर्म तॉप स्पीन यह जूस बैरियाशन है कही ना कहीं बहुत अ साही वेरियाशन है उपर से अच्छी बैटिंग भी कर लेते हैं और यहां पर पहली गैंट पहली गैंट को भाई बाउंट्री के बाहर वेजना चाहते थे लेकिन खुद ही जाएंगे पैबिलियन इंड पे और गाईज चंप करने वाले हैं अगला गैंट और कैरम गैंट ह है कि भाई जदा हीट लगाने तो कोई फायदा है नहीं थोड़ा सब ही अगर मिश टाइम हो गया फिर परफेक्ट टाइम हो गया तो कैच होना ही है तो कही नहीं मेलवन का सबसे बढ़ी आया स्टैट्जी है कि आप पार प्ले में हीटिंग कर लो उसके बाद सिंगल डबल या फिर कोई लूज गेंद मिले वहाँ पर बड़े शौट के लो यहाँ पर तीन रन आ चुके थे और अगला ओवर करने वाले थे आई बेटलर याने कि चौथा अब तक आपोनेंट भाई तीन ओवर में 35 रन एक विकेट का नुक्षान पर बनाया था तो कही नहीं मेलवन पर गेंद मेले हैं और यह जो लाइन है वो कहीं नहीं पूरे तरीके से परिशान कर देगा ओभाई शौट केला वाई क्लासिक बैट्मिंग यहाँ पर दरसन देता हुआ पोनेंट काफी कमाल का शौट था फ्री शौट हो भी और यहाँ पर इस बार देखते हैं फिर से वह अब यह भाई किस दुनिया में रहते हैं यहां RC22 के फिल्डर अलगी सस्ते नसे करके बैठे हैं इस पर आखरी गेंद होने वाली है चौटे ओवर की आखरी गेंद बॉल अच्छा थी लेकिन शौट उससे भी बहतरीन यहाँ पर मिलेगा चौका अब यह आखरी ओवर करने या अगर आपके पास बिकेट है फिर भी आप हिटिंग नहीं करते हो तो भाई यह बहुत गलत है आप हिटिंग करो अगर बिकेट है तो तीन ओवर तक अच्छा खेलो तीन ओवर लेकिन चौथे ओवर हैं कोशिस करो कि एक दू बड़े हीट आ जाए बेसक आपके वहाँ दो तीन बिकेट चले जाए तो कोई बात नहीं है क्योंकि आपने तो पहले से बिकेट बचा के रखी है इसलिए को आपके बिकेट हो तो हिटिंग करो कोशिस करो कि हिट लगाओ यहाँ पर पोनिन को भाई सामने शौर्ट केलना चाहिए था लेकिन अच्छा शौर्ट वान 62-2 रण पोने ने स्कूर कर दीया है काफी कमाल की बैटिंग ऐसपेसली विलियम के थ्रूप काफी बढ़िया बैटिंग हो बाईस में 45 रणों की पारी यहां ने और दो बालों में 6 रणों की पारी जोनसन जेशन रोइने खेला इस बार यहां पर करते हैं हम विलियम साय है है हमारे सामने और हमारे सामने बैटिंग पर जो है हूँ है क्या बोलते हैं और बैंटेन की भाई अलग सीन है इस बार हम थोड़ी सी पीछे चले गयते हैं जिस वह से पूरे तरीके से बैट पर बॉल आया और मिल गया यहां पर चौका तो अब चाहिए यहां पर 59 रंस और इ इस बार देखनें दो गेंद अभी वाकी सोफ ओवर की भाई इस ओवर में हम एक और चौका लगा दी है और एक और बाउंडरी यहां पर इस पर आखरी गेंद फिर से वेट किया बॉल को काफी धीमिंगती की गेंद आई थी हमने जड़ दिया इसको भी बाउंडरी के बाह इस बार बिल्कुल एज लग गया यहां पर टामिंग बिल्कुल पॉर्फेक्ट हुई थी एज लग गया और इसके बिकेट की पर कितना अक्टिव है यह देखो अराम थे भाई फड़ा फर त्रो किया और बिकेट निकाल दिया तू गाईज यहां पर हम देखते हैं फिर से 27 को काफी अरली खेलना पड़ता है इस पर हम पीछे हटके अमीत मिस्रा को अराम थे खेला दो रनों के लिए और 35 रन बन चुके थे हमारे दो ओवर में अभी भाई अभी इस ओवर के पांच गयंदे बागी ती लेकिन यह देखो यहां पर गयंद काफी नीचे रगे अच्छा था बिल्कुल अच्छा था जब तक भाई गयं तो होगी हमें रन है लेने का मौका है दो और हम दो रन पूरा भी कर लेंगे आखरी के बाल बची है अब देखते हैं क्या होता इस ओवर कि आखरी बाल पर अराम से खेलके हम पूरा करेंगे दो रन्स और यहां पर दो रन्स और पूरा करेंगे और इसी के साथ 41 रनों पर हम पहुंच चुके हैं अभी दो ओवर बाकी है यहां पर डॉशन आया डॉशन के पास कैरम आरम होगरा सारे विरियेशन है इस बार अच्छा श्रॉट खेलने की कोशी से लेकिन बाल फोरी सी बैड से दूर रही जि और इसी के साथ 49 रन हमारे बन चुके थे इस बार देखते हैं यहां पर पीछे हट तो गहते हैं स्वाट भी अच्छा था लेकिन गैप में चली गई गया गया है और इसी वह से एक और चौका है अब गाइस देखते हैं क्या होता है अभी है 6 गेंदे वाकिए 7 गेंदे इस यहां पर देखते हैं अभी कितने गेंदे अब दो रन चाहिए चार गेंदे दो रन अरांतर खेला लेकिन देखो देड़ बॉल हो गई यह अलग सीन क्रियेट करते है देड़ बॉल अब गाइस में चाहिए था दो रन बस और यहां पर बिल्कुल बॉड़ी लाइन के करना काफी मुस्किल हो जाते है स्विप्शन की इस वैसे गेंदवाच काफी जदा अच्छा मतलब सावित होता है बॉलिंग में चाहिए आप पांड़ प्ले में करवाओ या फिर पांड़ प्ले के बाग और आखिरकार क्राउन के अपोनेंट को गाई हमने 4.4 ओवर में 6 नोटिफिकेट सहरा दिया है वीडियो कैसे लिए गाई इस कमेंट करके जरूर बता देना अगर चैनल पर नहीं हो तो सबस्काइब कर लो बेल आइकन को और पर कर लो क्याकि जब भी वीडियो है सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए फिर मिलते हैं तब तक लिए जआ नोटिकेश बढतर हू और कéis जल जाए दोचो नए भी आए ए बताला ये भीडियो है ubeशिकेशन रिए और का वीडियो है जाँ हिर kaikki नही उते हैं शेचैं अथते हैं आई किन पह संदसे टीयो हैं आपको मिलते हैंसं पहुते हैंसे हैं